उत्तर प्रदेश के शहर रिशिकिश में कुड़ा बिनने वाले एक व्यक्ति को गंगा नदी के तट पर मौझूद जाडियों से 20 लाख रुपए के पुराने अमान्य नोट मिले। थाना प्रभारी रवी कुमार ने बताया कि कुड़ा बिनने वाला उत्तम थारू नेपाली है और उसने मुनिकी रिती पुलिस थाना इलाका के थतगंगा तट के आसपास स्थित जाडियों के पीछे पुराने 500 रुपए के नोट और 1000 रुपए के नोट बिखरे देखें। उन्होंने बताया कुड़ा बिनने वाले ने इन रुपएयों को एक थैले में रखा और इसे हमारे हवाले कर दिया। ये नोट करीब 20 लाक रुपए के हैं उन्होंने बताया कि इस संबंध में जांच जारी है। उत्तर प्रदेश के शहर रिशिकिश में कुड़ा बिनने वाले एक व्यक्ति को गंगा नदी के तट पर मौजूद जाडियों से 20 लाख रुपए के पुराने अमान्य नोट मिले थाना प्रभारी रवी कुमार ने बताया कि कुड़ा बिनने वाला उत्तम थारू नेपाली है और उसने मुनिकी रिती पुलिस थाना इलाका के थट गंगा तट के आसपास स्थित जाडियों के पीछे पुराने 500 रुपए के नोट और 1000 रुपए के नोट बिखरे देखें उन्होंने बताया कुड़ा बिनने वाले ने इन रुपएओं को एक थैले में रखा और इसे हमारे हमाले कर दिया यह नोट करीब 20 लाक रुपए के हैं उन्होंने बताया कि इस संबंध में जाच जारी है